हेलो फ्रेंड्स, अब हम एक और इंटरव्यू का क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं और इसमें ज़्यादातर लोगों को कंफ्यूजन होता है कि Native Object और host object में क्या होता है। बहुत तो इसको सेम ही बोलते हैं कि सेम होता है Native Object और host object, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने डेफिनेशन दी हुई है, आप चाहे तो डेफिनेशन पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको सिंपल तरीके से बताता हूँ, ठीक है। जो Native Object होता है वो इकमा स्क्रिप्ट, जो हमारा E S six, E S five, E S seven, ये सब जो वर्जन होते हैं इकमा स्क्रिप्ट के, इनके अंदर इंप्लीमेंटेड हुए हमारे ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ठीक है। और जो host object होते हैं ये होते हैं पार्ट हमारे ब्राउजर के, विंडो के हमारे पार्ट ऑफ, मतलब ब्राउजर के अंदर जितने फीचर होते हैं वो हमारे host object होते हैं, ठीक है। तो इससे आपको देखिए कितना सिंपल आपको क्लियर होगा। जब मैं एग्जांपल दिखाऊंगा आपको तो बिल्कुल और भी क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको ये एग्जाम्पल। देखिए Native Object, इसमें देखिए Native Object में constructor, date, math, parse int, eval, string, maths like index of, replace, तो ये सभी मेथड या तो हमारे इकमा 5 में है, ठीक है, इकमा स्क्रिप्ट 5 में है या 6 में है, इन सब में इंप्लीमेंटेड है, ठीक है। ये है Native Objects. अब हमारे host object देखिए यहाँ पे, एज्यूमिंग ब्राउजर इन्वायरमेंट, इसको एज्यूम कर सकते हैं ब्राउजर इन्वायरमेंट की तरह से। जैसे विंडो, विंडो जो हमारा ग्लोबल ऑब्जेक्ट है ये हमारा किसका पार्ट है, किस ब्राउजर का पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ब्राउजर का पार्ट है तो इसको कहेंगे host object. यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट भी ब्राउजर का पार्ट है, लोकेशन हो गया जो यूआरएल हमारा ये सब होता है, हिस्ट्री हो गई उसकी, ठीक है। S, X M L H T T P request जो हम सर्वर पर रिक्वेस्ट भेजते हैं एजेक्स से, तो सेट टाइम आउट, ये सभी किसके पार्ट हैं, ये host object के पार्ट हैं, ठीक है। एक तरीके से जो ब्राउजर के पार्ट हैं वो है host object, और जो हमारे इकमा स्क्रिप्ट के पार्ट हैं, जो इकमा स्क्रिप्ट में इंप्लीमेंटेशन हुआ है वो Native Object है, ठीक। तो कितना आसान हो गया देखिए जो मैंने बताया आपको, ठीक है। बस यही डिफरेंस इसमें होता है, और मोस्टली हम कंफ्यूज करते हैं इंटरव्यू में, हम सेम बता देते हैं इनको कि Native Object और host object सेम होते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। अब आपको कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा कि Native Object क्या है और होस्ट, host object क्या है। और अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है और अच्छा लगा।